वेतन पेंशन भीख नहीं,
मैं ब्लड प्रेशर के मरीज हन और हमारे लड़का तनख्वाह पावन नहीं है और दवा कसक हुए हमारो बीमार हैं।
नहीं मिल रही तो प्रॉब्लम हो रहा है पापा को, मतलब मुझे प्रॉब्लम हो रही है क्योंकि मुझे कोचिंग की फ़ीस पेड करनी है।
बच्ची है बड़ी वाली, वो भी डिप्रेशन में है, वो भी दवा खा रही है।
घर इतना भुखमरी छाई है, क्या कर सकते हैं हम लोग? योगी का खा ले कि मोदी का खा ले कि एम डी और चेयरमैन का चबा ले, ये बताइए।
घर चलाते हैं, बाहर चलाते हैं, अब बच्चन की फीस नहीं जमा होती है।
जब जल्लाद फांसी देता है वो एक बार पूछ लेता है कि उनको क्या इच्छा है आखिर, और हमको रोने फांसी नहीं दे रहे हैं।
बच्चों की फीस नहीं पहुंचा रही, दूध वाला दूध नहीं दे रहा, मकान वाला किराया मांग रहा, मकान खाली करने के आदेश कर रहा।
खाने तक पैसा नहीं है। आज मैं खुद परेशान हूँ, मेरा एक बच्चा हॉस्पिटल में भर्ती है हो गया है, आज मेरे पास पैसे नहीं, मैं पाँच सौ रुपया उधार लेके जा रहा हूँ।
दवा, भूख, प्यास सब मर जाती है। कैसे चल रहा है घर का हाल क्या है?
आज
सरकारी महकमे की लापरवाही और अधिकारियों की बेरुखी किस तरीके से कर्मचारियों को आज दो राहे पे लाके खड़ा कर दी है। अगर ये दर्द देखना हो, ये नज़ारा देखना हो तो तेईस दिन से जल निगम कर्मचारी धरने पर बैठे हुए हैं, लेकिन इनकी सुनवाई नहीं हो रही है, इनकी मांगों को पूरा नहीं किया जा रहा है, समाधान ऐसे निकाले जा रहे हैं जिससे ये खुद संतुष्ट नहीं है। नमस्कार, आप देख रहे हैं Khabar Pyali और मैं हूं Shruti Srivastava. Survey on the spot में आज हम उत्तर प्रदेश के जल निगम कर्मचारियों के बीच में एक बार फिर से हैं और आज फिर से हम इनके दिल का दर्द जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर इस धरने का समाधान है, इसका कोई अंत है या फिर नहीं। अधिकारी और मंत्री इनकी बातों को मुख्यमंत्री तक पहुंचा रहे हैं और अगर पहुंचा रहे हैं तो सही ढंग से क्यों नहीं पहुंचा रहे हैं? तेईस दिन से धरना हो रहा है, इसका खात्मा है?
कुछ नहीं है, सब नाटकबाजी है। यह आप लोगों के दबाया जाता है, खबरें सब दबा दी जाती हैं। हम हमारे रोने के लिए आंसू नहीं है। हाँ, और ये जब जल्लाद फांसी देता है वो एक बार पूछ लेता है कि उनको क्या इच्छा है आखिर, और हमको रोने फांसी नहीं दे रहे हैं, सीधा चला बैठे हैं।
लगातार तेईस दिन से आप धरने पर बैठे हुए हैं, लेकिन बातों को क्यों नहीं सुना जा रहा है? अगर बातों को सुना जा रहा है तो इसका समाधान सही ढंग से क्यों नहीं निकाला जा रहा है?
एम डी साहब की लापरवाही है और वेतन पेंशन देते हैं, कोई दिक्कत नहीं, कोई आश्वासन भी नहीं मिल पा रहा है। आश्वासन जिस दिन मिल जाएगा उस दिन हम लोग को जो है।
कर्मचारियों के सामने भुखमरी का संकट भयंकर पैदा हो गया है, जो अपने परिवार का भरण पोषण, पालन पोषण और दवाई इत्यादि आदि का खर्चा जो है करने में असमर्थ हैं।
दवा, भूख, प्यास सब मर जाती है। कैसे चल रहा है घर का हाल क्या है?
आज
ये है दर्द कि यहाँ पे कर्मचारी बोल भी नहीं पा रहा है। मतलब बोलने से पहले आप आंसू देख सकते हैं कि आंसू बयां कर रहे हैं दर्द। ये दर्द एक कर्मचारी का नहीं है, ये जल निगम, हम उत्तर प्रदेश से आपको ये कवरेज दिखा रहे हैं, हजारों कर्मचारी रोज बैठा हुआ है। यहाँ सौ दो सौ कर्मचारी हैं, इनके परिवार वालों के बारे में सोचिए, उन परिवारों की यहाँ एक कर्मचारी नहीं, यहाँ पर हजारों कर्मचारियों की बात है, हजारों परिवारों की बात है। क्यों
हमारे यहाँ हजारों नहीं पच्चीस हजार परिवार वेतन पेंशन मिला के इनकी परिवार की बात है। यहाँ सौ कर्मचारी नहीं है, ये दिख रहे हैं। हम लोग वर्क अपना पूरे प्रदेश में कर रहे हैं। आप किसी भी गांव में चले जाइए, आपको किसी विभाग का बच्चे को नाम नहीं मालूम होगा, लेकिन हमारे जल निगम का बत, बताता है। क्यों? ये हम लोगों की उपलब्धि नहीं है।
फंड रिलीज नहीं किया जा रहा? अब तो आप लोग ने आंदोलन का रूप भी बदल दिया, अब तो प्रभात फेरी कर रहे हैं आप, मुंह पे पट्टी लगा के आप धरने बैठे हैं शांति का। आंदोलन का रूप बदलने के बाद भी सोए हुए अधिकारी जग नहीं पा रहे हैं, क्यों?
जब मंशा ही उनकी है जो है कि जल को बेचना, जल जो एक प्राकृतिक चीज़ है जो है उसको बेचने की पूरी प्लानिंग है ये। और इसमें इनको नहीं मालूम है कि कितने लोग जो है, जितने पेंशन धारक हैं और जितने भी लोग वर्किंग पे हैं, उनके बीवी बच्चों क्या हाल है। क्षेत्रों में आप जा घूम के देखिए जो है, ये केवल मुख्यालय की बात स्तर पे नहीं है, ये हर हर ज़िले की बात है। और वहाँ पे जो है कोई ना कोई पेंशन धारक आकर के रोज़ जो है कोई पैरालाइज हो जा रहा, कोई माइंड से जो है माइग्रेन हो जा रहा है, उसको बुरी तरह से लोग प्रभावित हैं।
मेरे घर में हमारी मैडम बीमार है और माँ हमारी बुजुर्ग है, उनको उनको दिक्कत है। बच, मेरी बच्ची स्कूल जाती है, उसकी फीस नहीं जमा है और जल निगम पैसा नहीं दे रहा समय से। और बहुत बहुत दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि जल निगम एक महीने की सैलरी दे रहा है और दूसरे महीने की सैलरी खा गया है।
मेरे घर में बीस बीस हज़ार रुपया किराया बाकी, मकान मालिक आफत मचाए, वेतन मिल नहीं रहा। लड़की है, बोर्ड इम्तिहान है, उसको फीस जमा करना, पैसा मिल मिल नहीं रहा, यही दिक्कत है।
हाँ, I S बैठे हैं, जब तक I S रहेंगे सब स्थिति ऐसे बनी रहेगी। इनको क्या मतलब, जल निगम से क्या मतलब इनको, इनको तो सरकार से मतलब है।
तेईस दिन का धरना तो हो गया, क्या चाह रहे हैं कि साल साल भर जल निगम कर्मचारी धरने पर बैठे रहे तब तक?
हो ही गया था, अब छह महीना हो गया, छठा महीना चल रहा है, वेतन दे नहीं रहे हैं, सही बात भी नहीं कर।
लंबी परेशानी बच्चे के बैठा दिए गए स्कूल से,
हटा दिए गए।
हाँ, वो करो फीस नहीं जमा करो, इम्तिहान नहीं दिलाएंगे।
जब इनका सिलेक्शन होता है अधिकारी का तो वो बड़े प्रतिज्ञा लेते हैं कि हम जनता के लिए ये करेंगे, लेकिन लबासना में जाके सब भूल जाते हैं। अधिकारी को इसीलिए लाया गया था आई ए एस अधिकारी को कि जल निगम और मजबूत हो, ये तो और कमजोर हो गया।
नहीं, उसका सबसे बड़ा फैक्ट ये है कि उनको टेक्निकल कोई ज्ञान नहीं है।
बीच में शासन ने अपने तीन आई ए एस भेज दिया, एक एम डी, तीन जी एम डी, चार आई ए एस, और चेयरमैन I A S पहले से हुआ करते थे पाँच।
अब इन लोगों को चूंकि इंजीनियरिंग की समझ है नहीं, इंजीनियरिंग विभाग को ये लोग नहीं चला सकते हैं। सरकार का ये प्रयोग पूरी तरह से विफल है और ये और भी बर्बाद कर दे रहे हैं इस संस्था को।
वर्तमान में हमारे यहाँ आई ए एस प्रबंधन है और ये हमारे मुखिया हैं। इनकी दोहरी जिम्मेदारी होती है कि ये अपने नीचे के कर्मचारियों को देखें और सरकार का प्रतिनिधित्व करें, लेकिन ये दोनों में फेल हैं, इसलिए कि ना हमको वेतन दे पा रहे हैं, ना हमारी समस्याओं का समाधान कर पा रहे हैं।
में बैठे हुए नौकरशाह ये नहीं चाहते हैं, ये सरकार को बदनाम करना चाहते हैं। इसलिए मुख्यमंत्री जी के कहने के बाद भी कि जल निगम के कर्मचारियों की जो डिमांड है, जो समस्या है, वेतन की जो समस्या है, इसको निवारण करिए, लेकिन ये शासन में बैठे हुए ये गूंगे बहरे, ये इन कर्मचारियों की आप स्थिति देख रहे हैं। हमारे बीच के कितने साथी मस्तिष्क ज्वर से, कहीं बीमार से, कहीं लकवा से, किसी प्रकार से मर गए, लेकिन कोई संज्ञान लेने वाला नहीं है।
तो दुखी मन से मैं ये कहना चाहूँगा कि हम लोग पाँच महीने की बकाया वेतन पेंशन और लगभग चार चार साल हो गए हैं हमारे वरिष्ठ साथी जो रिटायर हो गए हैं उनको भुगतान नहीं मिल रहा। पिछले तीन साल से जो हमारे कर्मचारी सेवा काल में मर गए उनके परिवार को राहत के तौर पर अनुकंपा नियुक्ति नहीं मिल रही है। उसके लिए इस पूरे जल निगम के परिवार के सारे के सारे नीचे से ऊपर तक के संगठनों ने मिल करके ये लड़ाई छेड़ी है।
ये भी है कि ये जो पाँच हज़ार तीन सौ सत्ताईस कर्मचारियों को पंचायती राज और स्थानीय निकायों में जो भेजने की बात कही जा रही है, एक समाधान निकलता नहीं है कि दूसरी प्रॉब्लम्स खड़ी कर देते हैं ये अधिकारी, क्यों?
ऐसा है मैडम, इस जल निगम में ये जब से आई ए एस आए हैं तब सर कहीं ना कहीं सरप्लस घोषित करना, कहीं विभागों के काम निजी कंपनियों को देना, इस तरह के काम ये करते चले आ रहे हैं।
धरना खत्म होगा दादाजी या तेईस दिन से धरना ये तीन सौ बीस दिन का बनाने का हाल है?
जब तक जिंदगी है तब तक ये धरना चला रहेंगे। अभी एडमिनिस्ट्रेशन ये बताइए, पाँच साल से न वेतन मिला, न पाँच महीने से न वेतन मिला, न पेंशन मिली, न रिटायरल जो है बेनिफिट दो हज़ार सोलह से नहीं मिल रहे हैं। कोर्ट लोग जा रहे हैं और वो भी अवमानना, कोर्ट से भी आदेश ला रहे हैं, तब भी जो जो अवमानना कर रहा है उसको एक कुछ थोड़ा बहुत दे दे रहे हैं। अनुकंपा नियुक्ति का कहीं कोई व्यवधान नहीं है, किंतु वो भी रोके हुए हैं। तीसरा साल शुरू हो गया।
आदमी अपने सही लक्ष्य में नहीं कुछ कर पाता है तो वो लोगों को भ्रमित करता है और इन्होंने वही भ्रमित करने का काम किया। हमारे तिरपन सौ सत्ताईस लोगों को मर्ज करने के लिए फाइल भेज दी, लेकिन जिस फाइल को उनको अप्रूव करना चाहिए, हमारे वेतन पेंशन अनुकंपा नियुक्ति जो हमारी दो हज़ार अठारह से साथी जो विभाग में कार्यरत थे एक्सपायर हुए हैं और उनके परिवार के सदस्य को अनुकंपा नियुक्ति मिलनी चाहिए थी, जो फाइल इन्हीं के स्तर पर लंबित है।
तो आई ए एस को जो फॉलो करना चाहिए, लग करके अपनी फाइल को वहाँ से कराना चाहिए, जो भी हमारा सेंटेज बकाया है उस पर तो जाके उसको पैरवी करनी चाहिए उनको। लेकिन वहाँ पे उनको गवर्नमेंट की बताइए बात को, जो सरकार हमारी है उसकी बात को नहीं सुन रहे हैं, तो अब उसमें क्या कहा, कहा जा सकता है।
हमारी सरकार hitler I A S की नहीं ख़त्म कर पा रही, उनके निर्देशों का आज तक कोई पालन नहीं हुआ है। पंद्रह दिन हो गए, बीस दिन हो गए।
रोज पूछा जाता कि आज कुछ हुआ, जाके उनसे भी कहते नहीं आज भी कुछ नहीं हुआ।
क्या करें, अब बच्चे भी चुप हो जाते हैं, क्या किया जाए।
मुझे कि अधिकारी क्या आपसे मिलने नहीं आते हैं या आपको बुलाते नहीं हैं?
बुलाते नहीं साहब, यहाँ देखने नहीं आते, चुपे चाप सीधे गाड़ी चले जाते चले जाते हैं। यहाँ कर्मचारी चिल्ला रहा चिल्लाने दो।
इतनी ज़्यादा परेशान क्यों हो रहा है, क्यों किया जा रहा है, क्या हो रहा है अंदर, आपको कुछ पता चल रहा है?
ये एम डी और चेयरमैन की मिली भगत है। वो सिर्फ गवर्नमेंट को बदनाम करना चाहते हैं और विभाग में खून खराबा कराना चाहते हैं कि जब उग्र होंगे कर्मचारी तो वो पुलिस को बुला के लाठीचार्ज और घोड़े दौड़ाएंगे तो तमाम तरह की परेशानियां होंगी और उसी के बहाना लेकर के लोगों को जेल में डाल देंगे।
चैनल के माध्यम से माननीय उत्तर प्रदेश योगी जी को इस चैनल के माध्यम से मैं अपनी पीड़ा बताना भी चाहता हूं। मैं मई बीस में सेवानिवृत्त हुआ हूं, अब तक मेरा कोई ड्यूज यहाँ पे प्राप्त नहीं हुआ है। मई से अब तक मैं इस विभाग में ठोकरे खाता चला रहा हूँ। तुअर जाने वो क्या करते हैं कि सोते हैं कि जागते हैं, ये कर्मचारी भूखों मरता है। बच्चों की फीस नहीं पहुंच पा रही, दूध वाला दूध नहीं दे रहा, मकान वाला किराया मांग रहा, मकान खाली करने के आदेश कर रहा, बच्चे ट्यूशन नहीं जाने पा रहे हैं। हम लोग इन परिस्थितियों में परेशान हैं।
में आग लगी पड़ी, हम लोगों को पाँच पाँच छः छः महीना आठ आठ महीना वेतन नहीं दिया जा रहा है बेटा। हम बच्चे क्या पढ़ाएंगे, क्या लिखाएंगे, क्या दूध का खर्चा देंगे, क्या टी वी वाले देंगे, पेपर वाले देंगे। एनी में एनी पर पे बहुत से कर्जे हैं जिनका हम लोग पूर्ति नहीं कर पा रहे हैं।
इस बार जल निगम का परिवार होली से नहीं मनाएगा क्योंकि पैसे नहीं है उनके पास।
हाँ, बिल्कुल नहीं है। यहाँ तो जो कुछ है सब कट पिट जाता है, पैसे ही नहीं है अपने पास। अभी इस महीने का मिल, दो महीने के बाद तीसरे महीने में मिला तो उसमें जो हुआ था, यहाँ खाने तक पैसा नहीं है। आज मैं खुद परेशान हूँ, मेरा एक बच्चा हॉस्पिटल में भर्ती है हो गया है आज, मेरे पास पैसे नहीं, मैं पाँच सौ रुपया उधार लेके जा रहा हूँ इस समय।
वेतन देंगे नहीं, गुजिया कैसे बनेगी, पेंशन पैसा मिलेगा नहीं, त्यौहार हो, होगा नहीं, कैसे घर घर का खर्चा चलेगा।
यहाँ पर सिर्फ ना बुजुर्ग, नौजवान, बल्कि आज तो महिलाएं भी धरने पे बैठी हुई हैं। छः महीने का पेंशन नहीं मिल रहा है, इन्हें सैलरी नहीं मिल रही है, घर कैसे चल रहा है आपका?
घर इतना भुखमरी छाई है, क्या कर सकते हैं हम लोग? योगी का खा ले कि मोदी का खा ले कि एम डी और चेयरमैन का चबा ले, ये बताइए।
बहुत परेशान है, एम डी साहब तनख्वाह नहीं दे रहे हैं, इतने दिन हो गए, क्या बताएं, कैसे बताएं, पता नहीं उनको कब रहम आएगा कि हम लोग का परिवार को जा से हम लोग ख़त्म ही हो जाए, बस सड़क पा के बैठ जाएंगे, उनकी गाड़ी रोक देंगे, कोई नहीं आएगा फिर यहाँ।
बहुत मुश्किल से घर चलाते हैं, बाहर चलाते हैं, अब बच्चन की फीस नहीं जमा होती है, हम बच्चे निकाले जाते हैं, ये होता आज दे देंगे, कल देंगे, दे देंगे, बच्चन की फीस जमा हो जाएगा। नहीं नहीं, कभी कभार एक महीना का मिलती है तो मिलती है।
महंगाई भी है, ऊपर से आपको सैलरी नहीं मिल रही है, छः छः महीने से कैसे गुजारा कर रहे हैं?
अब क्या बताएं, वैसे ही चल रहा है, जैसे तैसे चल रहा है। दो बहनें उनको पढ़ा रहे, माँ है।
मैडम छः छः महीने से तनख्वाह नहीं मिल रही है, बिजली का बिल नहीं जमा कर पाया, बच्चे कह रहे मम्मी कुछ ला के खिलाओ, क्या खिला दे। घर पर कमैया एक लोग आए, दस कमा खवैया वाले हैं, वो कहाँ से पूरा करें? जो सैलरी मिले तभी तो हम लोग आएंगे।
एम डी और चेयरमैन मिल करके प्राइवेट को दे करके घोटाला कर रहे हैं और बदनाम जल निगम को कर रहे हैं।
कैसे हैं आप, क्या कर रहे हैं यहाँ पे, क्या करते हैं?
गार्डन में कर रहे हैं।
गार्डन। आपकी भी सैलरी नहीं आई है?
नहीं, अब छः महीने की हो गई है।
कितने महीने की? तो कैसे गुजारा कर रहे हैं बिना सैलरी के?
अरे अब क्या करें, कैसे करें बताइए आप।
लोग जो हैं अपने मनमानी कर ही रहे, हल क्या निकल रहा, अभी तक तो ऐसा कुछ नजर नहीं आया।
क्या चाहते हैं दादाजी
ये लोग बवाला चाहते हैं यहाँ पर। यहाँ हम लोग बिल्कुल रोड पर लेट जाएं तभी ये वो होगा।
हम लोग यहाँ गर्मी धूप में बैठे हुए हैं, कोई सुनवाई नहीं है। जब तक ये मंगा मार्ग भगा नहीं जाएंगे तब तक तो कोई पढ़ नहीं पड़ने वाला।
आप, क्या चाह रहे हैं? हल तो निकल रहा है ना, क्योंकि धीरे धीरे आप कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री साहब जो हैं वो बोले हैं कि आ, फंड रिलीज किया जाए, तो धीरे धीरे हल इसका निकल रहा है। आपकी क्या डिमांड है, आप क्या चाहते हैं कि किस तरीके से इसका हल निकले जिससे आप संतुष्ट रहें?
हमें तो सबसे पहले वेतन दिया जाए जिससे हमारे परिवारों की रोजी रोटी चल पाए। हमारी तीन बेटियां हैं, एक बेटी के कल से बुखार आ रहा है, पाँच सौ रुपये लेके किसी से अभी मैं दवाई दिला के लाया। हम क्या बोले, हम लोग को कुछ समझ ही नहीं आ रहा।
आज हम अभी तो जल निगम के कर्मचारी जहां पर धरना दे रहे थे जल निगम के ऑफिस के बाहर, हम उनसे आज हमने उनसे जाना कि तेईस दिन के धरने पर वो बैठे हुए हैं, उन्हें पेंशन नहीं मिल रही है, उन्हें सैलरी नहीं मिल रही है। लेकिन आज हम उन्हीं कर्मचारियों के एक घर में भी आए हैं और उनके परिवार वालों से आज हम पूछेंगे कि छः महीने से अगर वो सैलरी नहीं मिल रही है उनके पिता को, तो उनका गुजर बसर कैसे हो रहा है। ये घर देखिए आप, मतलब लोग चिलचिलाती धूप में देखिए कि किचन के ऊपर छत भी नहीं है और चिलचिलाती धूप में कैसे यहाँ पर खुली रसोई में खाना बनता होगा। और अगर आप ये देखें तो मतलब ये एक परिवार नहीं है ऐसा, ये तो हमने एक परिवार का हम आपको हाल बताने जा रहे हैं। ऐसे तमाम लोग हैं जो, जो परेशान हैं, जहाँ पर एक एक कमरे में एक कमरे में मुझे लगता है कितने लोग हैं आप
जी, दो चार छः सात लोग हैं सर।
एक कमरे में?
जी।
अधिकारी आलीशान मकान में रह रहे हैं और उन अधिकारियों के कान पे जू नहीं रेंग रहा है कि उन कर्म उन कर्मचारियों के धरने को लेकर जो लगातार तेईस दिन से बैठे हुए हैं इस चिलचिलाती धूप में, और उन्हें ये नहीं दिख रहा उस आलीशान मकान में रहने वाले अधिकारी को कि एक कमरे में सात लोग कैसे गुजर बसर करते होंगे बिना सैलरी के, बिना पैसे के। क्या हाल है?
क्या नाम है आपका?
मैं परवीन बानो।
परवीन जी, पति को अगर सैलरी नहीं मिल रही है छः महीने से, कैसे गुजर हो रहा है?
जी बहुत कष्ट होता है, बहुत कष्ट होता है। हर चीज़ के लिए बहुत परेशानी है। घर में हर तरीके की चीज़ों की ज़रूरत है, जब पैसे नहीं तो कहाँ से होगा।
पढ़ाई के लिए लैपटॉप चाहिए होता है, वो हमारे पास होता नहीं। ऑनलाइन क्लासेस चल रही जब से लॉकडाउन हुआ है, अभी कॉलेज खुला नहीं और हमारे पास एक ही फ़ोन है, घर में चार लोग हैं पढ़ने के लिए, पापा के पास पापा का फ़ोन रहता है, तो चार लोग हैं, क्लास करने में बहुत दिक्कत होती है।
आप लोग एक ही कमरे में, या मुझे लगता है ये कमरा भी, अगर मैं कहूँगी अपने कैमरामैन से, खुशी आप ये कमरा भी पूरा दिखाइए कि इस कमरे में सात लोग, चार बच्चे पढ़ने वाले, और वो भी कोई छोटी क्लास में नहीं है कि फर्स्ट या सेकंड क्लास में पढ़ रहा हो, कोई एम एस सी कर रहा है, कोई बी टेक कर रहा है, सारे बच्चे पढ़ने वाले स्टैंडर्ड क्लास में हैं। वो कैसे पढ़ाई करते होंगे यहाँ पे बैठ के, इतनी गर्मी में एक कमरे में सात लोगों को कैसे गुजर बसर कर रहे हैं, ऐसे कैसे चल रहा है?
हम बहुत प्रॉब्लम हो रही है।
कैसी प्रॉब्लम होती है?
मैम जैसे कि मैं प्रिपरेशन कर रही हूँ नीट की, तो कोचिंग वगैरह को पापा को फ़ीस पेड करनी होती तो उसके लिए सैलरी नहीं मिल रही है, तो प्रॉब्लम हो रहा है पापा को, मतलब मुझे प्रॉब्लम हो रही है क्योंकि मुझे कोचिंग की फ़ीस पेड करनी है।
कोचिंग वाले कहते भी होंगे फीस नहीं पे हो
तो मैम मैं मुझे कोचिंग करनी थी पर सैलरी नहीं मिली, इसलिए मैं कर नहीं रही हूँ कोई कोचिंग।
रही, दिक्कतें आ रही हैं अगर पापा को सैलरी नहीं मिल रही है तो?
ये मैम फ़ीस नहीं सबमिट हो पाती है मैम, एक ही फ़ोन रहता है तो सब लोग के साथ में पढ़ाई भी नहीं हो पाती।
फीस नहीं सबमिट हो पाती तो कुछ कहते हैं स्कूल वाले के?
मैम स्कूल वाले मैसेज करते रहते हैं, कभी कभी टीचर्स हेल्प कर देते हैं और वैसे भी प्रॉब्लम्स होती रहती हैं।
हमें ब्लड प्रेशर के मरीज हन और हमारे लड़का तनख्वाह पावन नहीं है और दवा कसक हुए हमारो बीमार हन।
घर में कमाने वाले सिर्फ आपके बेटे हैं?
हाँ, बेटे हमारे।
निगम है, प्रबंध निर्देशक जी हैं, अब उन्हें तो हमारी परेशानी का पता नहीं है, वो तो अपना सात हज़ार आठ हज़ार स्क्वायर फीट में रह रहे हैं, अपना ऐश कर रहे हैं। अब हम लोगों के लिए खाने के लिए प्रॉब्लम है, राशन की प्रॉब्लम है, दूध की प्रॉब्लम है, दवा की प्रॉब्लम है, पढ़ाई की फ़ीस की प्रॉब्लम है, बच्चों के कपड़े की प्रॉब्लम है। महीने से तो डिप्रेशन में हम खुद ही सिविल हॉस्पिटल से इलाज चल रहा है सर। बच्ची है बड़ी वाली, वो भी डिप्रेशन में है, वो भी दवा खा रही है, इसी सैलरी ना मिलने की वजह से, तमाम तरह की परेशानियों की वजह से।
सौ कॉपीज के ये देखिए भंडार एक ही जगह पे रखे हुए हैं। तो ये ये हकीकत है, ये ज़मीनी हकीकत है ये नगर निगम के कर्मचारियों की। ये सिर्फ एक परिवार नहीं, ऐसे जितने कर्मचारी वहाँ पर हैं या पूरे प्रदेश में जितने कर्मचारी वहाँ पर आंदोलन कर रहे हैं, ये सारे कर्मचारियों के आंखों में आंसू है और सारे कर्मचारियों के परिवार के घरों की ये हकीकत है, ये ज़मीनी हकीकत है।